नमस्कार दोस्तों Techstar में आपका बहुत बहुत है तो दोस्तों ये वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं LCD LED और OLED के बारे में दोस्तों तो ये कितने अलग-अलग होते है LCDs और LED में क्या फरुख होता है और क्या ये सेम होते है और कैसे काम करते हैं दोस्तों ये सभी TVs तो इसी के बारे में मैं बात करने वाला हूं कौन से आपके लिए अच्छा हो सकता है टीवी तो दित्तेरी मेरा ये फूरा फीडियो तो चलिए शुरू करते है अगर वीडियो पसंद आ है तो लाइफ ज़रूर कर देना और दोस्तों चैनल को सब्सक्राब करना मत बुलना बेल आइकन भी दबा दीना दोस्तों तो अभी दोस्तों मैं आता हूं सबसे पहले LCD के उपर दोस्तों तो LCD में कि होता क्या है LCD का मतलब होता है दोस्तों Liquid Crystal Display तो यहाँ पर आगे तो आपको डिस्प्ले दीखने मिल जाता है दोस्तों लेकिन डिस्प्ले में जो भी होती है जो कि मदद कर दिये pictures को हमारे आंकों तक पहुचने के लिए दोस्तों तो अभी picture quality के यहां पर मैं बात करूँ तो picture quality कुछ इतने ज्यादा खास नहीं रहती है यहां पर जो कि black का portion रहता है वो black इतनी हद तक है वो black नहीं कर पाता है black का portion को इसलिए LCD इतने ज़्यादा एडवांस नहीं है इस मामले में दोस्तों तो अभी मैं आता हूँ LED के उपर दोस्तों LCD और LED में कुछ ज़्यादा फरग नहीं होता है जो मैंने आपको LCD में बताया कि वहाँ पर CCFL की lightning का पैनल लगा होता है तो LED में यहाँ पर लगा रहता है दोस्तों LED lights का पैनल लगा रहता है जो कि यहाँ पर picture quality काफी हद तक अच्छी हो जाती है जो कि हमारे black का portion है pixels को black pixels को काफी मदद करती है black करने में जो कि जो भी portion आपको picture में black करना है तो जैसे ही आप on करते हो अपना TV तो LED lights का पैनल पे on हो जाता है जो picture को black करना है और वो dim हो जाते है वो portion का पैनल दोस्तों LED का तो यह काफी हद तक मेंटेंग करता है picture quality को दोस्तों तो यहाँ पर थोड़ी technology है advanced हो गई है तो यह ज्यादा expensive भी होती है दोस्तों और efficient भी होती है यह पावर को कम consume करती है लेकिन rate में थोड़ी जाधा होती है LED दोस्तों और LCD में देखा जाए तो power बहुत जाधा consume करता है LCD और rate में थोड़ी कम होती है दोस्तों तो यहाँ पर हमारे लिए थोड़ा बेटर हो जाता है हम LED के और जाए दोस्तों अभी मैं यहाँ पर आता हूँ OLED के उपर दोस्तों यह थोड़े एक step forward हो गए यह LED TVs के दोस्तों यहाँ पर टेकनोलोजी थोड़ी advance हो गई है और यह efficient भी होता है power को भी कम consume करता है और दोस्तों यहाँ पर contrast ratio होते है वो बहुत ही कमाल के होते है जो भी portion आपको picture का black चाहिए वो black ही हो जाते है दोस्तों और जो भी portion white चाहिए वो white होते है तो picture quality को काफी हद तक यह अच्छी कर देते OLED TVs दोस्तों यह हो जाते है प्राइज में expensive हो जाते है दोस्तों क्योंकि यहाँ पर technology बहुत ज्यादा आपके conception clear कर दिये है यहाँ पर तो अभी आई यह आपके उपर different है आपको LCD चाहिए LED चाहिए या फिर OLED चाहिए सबके अलग अलग picture quality है कोई expensive है कोई नहीं है कोई जादा energy consume करता है तो कोई नहीं करता है ऐसी बात है दोस्तों अगर वीडियो पसंदा है तो like जरू कर देना और चैनल को subscribe करना मत भूलना और bell icon भी दबा देना और दोस्तों आपको कोई भी doubts हो तो मुझे नीचे comment में ब्रहे